दोस्तों, आप यहाँ पर जो ये switch socket देख रहे हैं, इसका मैं आज आपको connection करके दिखाने वाला हूँ। तो आप यहाँ पर देखिए, ये दो 5pin socket है और यहाँ पर दो स्विच लगा हुआ है। इस स्विच का connection इस 5pin socket के साथ करना है, इस स्विच का connection इस 5pin socket के साथ करना है। तो मैं क्या करता हूँ, इसे पलट लेता हूँ। पलटने के बाद इसका connection किस तरह से करना है वो मैं आपको बताता हूँ। तो यहाँ पर अब देखिए, ये जो दो स्विच लगा हुआ है यहाँ पर, इन दोनों स्विच का जो नीचे वाला ये टर्मिनल है और ये वाला टर्मिनल है, इसमें यहाँ से यहाँ एक वायर जोड़ना है। तो मैं यहाँ पर ये वायर जोड़कर आपको दिखाता हूँ। देखिए इस तरीके से यहाँ पर आपको एक वायर जोड़ना है। अब आप यहाँ पर देखिए, यहाँ पर एन लिखा हुआ है, तो एन वाला टर्मिनल देखिए ये वाला है, और यहाँ पर देखिए एन लिखा हुआ है, इसका टर्मिनल ये वाला है। तो आपको क्या करना है, यहाँ से यहाँ पर एक वायर जोड़ देना है। तो मैं यहाँ पर वायर जोड़कर आपको दिखाता हूँ। तो देखिए मैं यहाँ पर येलो कलर का वायर लिया हूँ, जो दोनों तरफ से थोड़ा-थोड़ा छिला हुआ है इस तरीके का, ठीक है। इसे मैं यहाँ पर जोड़ लेता हूँ। यहाँ पर आप कोई भी कलर का वायर ले सकते हैं, वायर का कलर से कोई लेना देना नहीं होता है, connection सही होना चाहिए, ये ज़रूरी होता है। तो यहाँ पर मैं वायर जोड़ लेता हूँ इस तरीके से। अब आपको क्या करना है, ये जो स्विच का ऊपर वाला टर्मिनल है, यहाँ से आपको यहाँ पर एक वायर जोड़ देना है, और जो ये वाला स्विच का ऊपर वाला टर्मिनल है, यहाँ से आपको देखिए यहाँ पर एक वायर जोड़ देना है। तो मैं यहाँ पर वायर जोड़ लेता हूँ। वायर जोड़ने के बाद आपको दिखाता हूँ। तो आप यहाँ पर देख सकते हैं, मैंने यहाँ से यहाँ पर एक वायर जोड़ दिया, फिर यहाँ से मैंने यहाँ पर एक वायर जोड़ दिया। अब यहाँ पर phase और neutral का connection करना है। तो phase का connection आपको देखिए यहाँ पर करना है स्विच के नीचे वाले टर्मिनल में, या फिर आप phase का connection इस स्विच के नीचे वाले टर्मिनल पर कर सकते हैं। और neutral connection आप यहाँ पर कर सकते हैं या फिर आप यहाँ पर कर सकते हैं। तो मैं यहाँ पर phase और neutral connection कर लेता हूँ, उसके बाद आपको दिखाता हूँ। तो आप यहाँ पर देख सकते हैं मैंने phase और neutral connection कर दिया। इसमें जो रेड वाला वायर है, ये वाला वायर, ये phase का वायर है जिसे मैंने यहाँ पर जोड़ दिया। phase यहाँ से फिर देखिए स्विच का जो ये वाला टर्मिनल है इसमें चला आता है। जब इस स्विच को ऑन करते हैं तो phase यहाँ से यहाँ चला आता है, फिर phase यहाँ से यहाँ चला आता है। यहाँ पर देखिए एल लिखा हुआ है, एल मतलब लाइन या लाइव होता है। इसके बाद जब इस स्विच को ऑन करते हैं तो phase देखिए यहाँ से यहाँ चलाता है, फिर phase यहाँ से यहाँ चलाता है जहाँ पर एल लिखा हुआ है, ठीक है। अब आप यहाँ पर देखिए ये है neutral का वायर जिसे मैंने देखिए यहाँ पर जोड़ दिया, यहाँ पर एन लिखा हुआ है। यहाँ से neutral देखिए यहाँ पर चला आता है, यहाँ भी एन लिखा हुआ है। इस तरह से ये connection पूरा हो जाता है उन लोगों के लिए जिनके घर में earthing का connection है ही नहीं, उनके लिए ये connection कंप्लीट हो चुका है, उन्हें अब इसमें कुछ भी नहीं करना है। लेकिन जिनके घर में earthing का connection है उनके लिए ये connection अभी पूरा नहीं हुआ है। उनको क्या करना होगा, देखिए यहाँ से एक वायर यहाँ पर जोड़ना होगा। तो मैं यहाँ पर वायर जोड़ लेता हूँ, उसके बाद आपको दिखाता हूँ। तो देखिए मैंने यहाँ से यहाँ पर एक वायर जोड़ दिए हैं। अब इसमें earthing का connection करना है, तो आप earthing का connection देखिए यहाँ पर कर सकते हैं इस जगह पर, या फिर आप यहाँ पर कर सकते हैं। तो मैं इन दोनों जगह में से कहीं पर earthing का connection कर देता हूँ, उसके बाद आपको दिखाता हूँ। ये जो ग्रीन वाला वायर है ये earthing का connection यहाँ पर किया गया है। यहाँ से earthing का connection देखिए यहाँ पर भी हो जाता है, दोनों जगह में ये earthing का connection कंप्लीट हो जाता है। तो आप यहाँ पर देख सकते हैं जो ये रेड वाला वायर है ये phase का वायर है, ये जो ब्लैक वाला वायर है ये neutral का वायर है, और ये ग्रीन वाला वायर है जो ये earthing का वायर है। ये connection उन लोगों के लिए कंप्लीट हो जाता है जिनके घर में earthing का connection है। दोस्तों मैंने आपको इस वीडियो में बता दिया कि जिनके घर में earthing का connection नहीं है उनको कहां तक connection करना है और जिनके घर में earthing का connection है उनको कहां तक connection करना है। दोस्तों मुझे उम्मीद है कि आप अच्छी तरह से इस switch socket का connection करना आप सीख चुके होंगे।